अब इसको पानी पिला के दोबारा चलते हैं हम खेत पे। तो वहाँ पे जाके आप लोगों को दिखाऊँगा कि हमारा जो बचा हुआ सामान है हम उसको लेके आएँगे, जिससे कि वहाँ पे सरसों बोने वाली है। तो इस वजह से वहाँ पे सामान जो हमारा है बहुत ज़रूरी काम का है, उसको लेके आएँगे। बहुत ज़्यादा सामान है, इस वजह से इसको लेके जाएँगे। बुग्गी पे आएगा वो सामान, उधर जाके हम आपको दिखाते हैं वो क्या चीज़ है। अभी तो पानी पी रहा, चलो पी ले। कल बुग्गी जो हमने ऐसे खड़ी करी थी, अब उसको सीधा करके चलते हैं उधर जहाँ पे हमने वो सामान रख रखा है। हमारा साथ देंगे हमारी मम्मी जी। तो चलते हैं, लेके चलते हैं। पहले तो इसको सीधी करेंगे, ठीक है, उसके बाद जोड़। <clears throat> तो बच्चों को बचाते हुए हमारे दीपक भैया आएँगे सामने।
हे गाइस, ये मैं हूँ। ये चूहा है।
तो क्या करना आए थे आप यहाँ पे?
ये चूहा को पकड़ लाए थे भाई साहब हम।
अब ये छुटेगा इधर खेत में। तो भाई साहब ये रास्ता तो हमारा दूसरा ये वाला था, पर अब हमें घूम के जाना पड़ेगा उस तरफ को। चलो ठीक है, घूम के चलते हैं हमारे बड्डे बाबा देवता के सामने की तरफ। छोटे वाले देवता हम करेंगे। रास्ता ये वाला था, इधर से तो मैंने आपको बताया था, इधर से रास्ता बंद हो गया हमारा, इस वजह से हमको दूसरी तरफ से घूम के आना पड़ रहा। अगली बार इसका भी जुगाड़ करेंगे, मतलब इसका भी कुछ ना कुछ ज़रूर करेंगे हम। आप लोग दिक्कत, मतलब आप लोग क्या, हमें दिक्कत लेने की ज़रूरत है, क्योंकि रास्ता हमारे लिए ख़राब है, तो टेंशन तो हमें लेनी है, इतनी ना पर ज़्यादा नहीं। वो जो सामने देख रहे हो वो हमारा छोटे बाबा देवता है हमारे, ये तो हमारे पूरे परिवार के है, मैंने आपको पहली वीडियो में बताया था। तो ये जो सामने आप पेड़ देख रहे हो, ये एक साल पहले हमने ही लगाया था, अब काफ़ी बड़ा हो गया है। अगर इसकी जगह हम कोई आम का या कोई ऐसी चीज़ का पेड़ लगाते तो भाई साहब अब तक इस पैसा हम आम तोड़ तोड़ के खा रहे होते, पर नसीब ही नहीं है आम के, तो यार क्या दिक्कत। चलो कोई बात नहीं है, जो सामने आप उपले देख रहे हो इनको उठाने के लिए हम आए थे। तो चलो इधर ही बुग्गी रोकते हैं छाए में, क्योंकि हम नहीं चाहते हमारा कटड़ा धूप में रहे। मैं तो कह रहा था मम्मी जी आप क्यों आई, मैं ही ले आता ही अकेला। और अब मम्मी नू कह रही है तू ही कर लिए तो मैं बैठ जाऊंगी। मैं कहा ठीक है, तो टेंशन मत लो, कमी नहीं है कि। चलो अब हम इसको घुमा के लाते हैं। तो भाई साहब इस वाले खेत का मैंने पहले व्लॉग बनाया था कि भाई देखते हैं हम कितने दिन में इस ईख को गिरवाते हैं। तो जैसे कि मैं बता दूं, तीन हफ्ता में हमने ये ईख गेर दिया। अब इसको जोत के इसमें सरसों बुएगी। मेरा हमारा हवन का जो हमने हवन करवाया था, अब इसकी राख हम सिलाएंगे। अभी तो नहीं फिलहाल, पर जब हम ठाली हो जाएंगे ना, मतलब इन्हें डाल के इन उपला को घर पहुंचा के। ये रहे हमारे छोटे देवता, इनको जय राम राम करो जब अब्बा की। <laughs> तो अब ये सारे उपला जो है हम घर फॉरवर्ड करेंगे इस बुग्गी में। फ़िलहाल में जितने उपला आ सके ना उतने उपला इसमें रखे जाएंगे, जो कि चूल्हे में, चिलम में, हर चीज़ में जाएंगे। तो जितने ज़्यादा हो सके उतने।
जितने भी सूखे हुए उपला थे वे रख लिए हमने, बुग्गी में हो गई है। अब इसमें और भी ले जाएंगे, पर यार दिक्कत एक है, अगर जो बिखर गए तो सत्यानाश हो जाएगा सबका। तो इस वजह से अब जितने धर दिए सो धर दिए। अब ये बाद में सूख जाएंगे तो ये बाद में ले जाएंगे इनको हम। और अब इसको बुग्गी जोड़कर चलते हैं, दोपहरी हो रही है, खामा का परेशान होने वाली बात है। चलते हैं बब्बा जी को राम राम करके और बड्डे बब्बा को भी राम राम करके चलते हैं घर की तरफ। ओके, तो फाइनली तुम्हारा भाई पहुंच गया घर पे। और जो हमारा चीता था उसको बांध दिया हमने घेर में, जो कि अब न्यार खा रहा है। न्यार तो इसने सवेरे चार बजे खा लिया, पर अब बांध दिया क्योंकि ये बुग्गी भी शायद शाम को ही मत खाली होएगी, जो कि ऊपर जाएंगे। ये कुछ कुछ आले है उपला और कुछ कुछ नहीं। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।